सबसे पहले एलेप्स टूल पर क्लिक करें और एक मुकमल राउंडेट दाहरा इसमें प्रेट कर लिए कंट्रूल का बटन दबाएं और माउस को ड्रेग करें अब इस दायरे की कापी बनाएं कंट्रूल सी की जरीए और पिर कंट्रूल वी की जरीए इसको पेस्ट कर ले तो ये दो दायरे बन गए अब इस दायरे को कंट्रूल दबाकर माउस की जरीए ड्रेग करें या इस तरह इसको एड़्जास कर लिए हम पर अब इन दोनों दाइरों को सेलेक्ट कर ले और वेल्ड कर ले यहां से अब शेप टूल पर क्लिक करें इस नोट को सेलेक्ट कर ले यह समेट्रिकल नोट आप्शन पर क्लिक करें यह थोड़ा स्मूथ हो गया है अब इन तीन नोट को सेलेक्ट कर ले माउस ड्रैक कर ले और इनको सेलेक्ट कर ले और डाउन एरो की की जरीए इनकर अड़ेस्ट कर ले यह शेप की जो है ना एक शेप या एपल का एक शेप हमें मिल गिया है अब हम इस एपल पर कुछ इफेक्ट सिप्लाई करेंगे शेप हमें बना लिया है तो सबसे पहले आप यह आर्टिस्टिक मीडिया टूल पर क्लिक करें यह प्रापरटी सेलेक्ट कर लें यहां से प्रिसेट और इस आप्शन को आप सेलेक्ट करें और इसको फिर ड्रैक कर लें एक लाइन बनाएं अब हमने इसको तोड़े अज़ेस्ट करने जूम टूल की जरीए इसको जूम कर ले यह शेप टूल की जरीए इसके अंदर एक पात है इस पात को सेलेक्ट करें इसको सीधा करने पहले अब भी इन हैंडल की जरीए हमने इसको अज़ेस्ट करना है इस तरह इन हैंडल की जरीए हम इसको अज़ेस्ट करेंगे अपने रिक्वार्मेंट के मताबिक इसके साइज को भी तोड़ा चोटा कर लेते हैं यह साइज में तोड़ा बड़ा है यह तकरीबन आलमुस्ट यह ठीक है तोड़ा सा इसको हम और ज़ेस्ट करते है अब इस पर राइड की क्लिक करें और यह ब्रेक जो है यह वाल आप्शन इपलाई करें ब्रेक अटेस्टिक मीडिया अब इस से पाथ को अलग कर ले और डिलेट कर ले अब हम ने इसको इस इपल के पर रिपलाई करना है एफ फॉर से जूम कर ले यहां पर यह ठीक रहेगा थोड़ा सा हम इसको इसके डबल क्लिक करके तो इसके हैंडल के जरीए इसको तोड़ा सा रोटेट करते हैं इस तरह धक्री बनोना चाहिए इसमें वाइड कलर फिल करें और इसके आउट लाइन को बलेक कलर दे दे यहां अब इसी को जाना नीचे हम कापी करते हैं तोड़ा सा इसको इज़स्ट करेंगे तोड़ा बड़ा करेंगे इसके और कापी बनाएंगे इसको तोड़ा सा और बड़ा कर लेंगे यह लाच करेंगे तोड़ा सा यह तीन इसके जो है हमने बना ली है अब इन तीनों को शिफ्ट की ज़रे सेलेक्ट करके ग्रॉप कर ले राइट की क्लिक कर ले और पिर ग्रॉप करें कापी करें, कंट्रूल सी से और पेस्ट कर ले, कंट्रूल वी से और यहां से इसको मेरर हरिजेंटली कर ले यहां ले आए इसको इनकी पुजीशन को तोड़ा सा हमने अभी चैंज करना है कि इस तरह आ जाएंगे तोड़ा सा हम इनको इनको इनलार्ज भी करेंगे तोड़ा सा इस तरह कर लीते है तोड़ा सा अधेस्ट की भी होनी यह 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 जाएंगे इसको तोड़ा सा मcrates पीछी के तरफ ले जाउंगा सो इनको इसी इड़ा साङक थाको आपको लगए कि ये कर्व जो बनेंगे वो अच्छे बनेंगे खुब्सुर्ट लगिंगे बीूटिफकूल लगिंगे अभी आप इसको और इन दोनों को जो है आप select कर ले और group कर ले group कर ले अब इस group objects को आप select करें और shift की साथ इस apple की shape को भी select कर ले और पिर ये trim का option हमारे पास है इस पर click करें अब इन आपजेक्ट को हम अटाते हैं delete करते हैं हमेने इसको ये हमारे पास cut effect किसी तरह इस save जाना ये बन किया है apple अब हमने इस apple को 3D shape देना है ये जो करज हैं इनको हम तोड़ा 3D shape मिलाना चाहते हैं तो तोड़ा जूम करते हैं ये freehand tool से आप click करें इस पर और यहां यहां से ऐसे line ड्रा कर लें तो यह हम बहुत 3D shape में convert होना शूरू हो जाएगा इस तरह पीसी तरह कर लें इस तरह अगर हम उपर से इस को line को ड्रा करें तो यह कुछ तोड़ा सा और एफेक्ट देगा हम दोनों एफेक्ट इस पर अपलाई करते हैं अब यह तक्रीबन आप मनज़र आ रहा है कि यह ओपर से ट्रीड टैप लक रहे हैं और यह नीची से लिए अब हम ने स् sinking फेल टूल की जरीए इसमे इसमे कलर फिल करना है यहे अलग अलग शेप बन गए और इनको शेफ्ट की जरीए सलेक्ट कर लिए सबको क्लिक करें और शेफ्ट की जढ़े इस साथ साथ Solo क्लिक करते जाएं इन पे और यह सलेक्ट होते जाएंगे इस सारे सेलेक्ट होके अब इनको गुरूप कर ले कंट्रॉल जी की जरीए इनको गुरूप कर ले और Ctrl X की जरी हमने तोड़ा यदर से वक्ति तर्फ पर हम यहां से करते हैं हम ने यह वाले जो एक्स्ट्रा भे लाइन रए गई रे गई यह इनको आठाना है तो इन लाइंस को सेलेक्ट कर ले और डिलीट कर ले यहां इस सेब में हम कलर बरेंगे तो इसके लिए हमने इंटरेक्टिव फिल का इस्तिमाल करना है आप्शन इंटरेक्टिव फिल क्लिक करें इसके पर यहां से ड्रैग कर लें इसमें यह वाला आप्शन ले लें इलेप्टिकल फॉंटेंट फिल इसको परस हमने एड्जेस्ट करना है यहां ले आएंगे यहां ऐसे टोड़ा अरजस्ट करेंगे तो अभी इनक ये दो color है इसमें एक यह ब्लैक का इक वाइट है यह ब्लैक वाली जो color है यह इसका basic color होगा इसको हम red कर देते थोड़ा सा हम इसको dark करेट कर लेते है और ये वाला जो कलर है इसको हलक करेट करेंगे ता कि पिंक सा हो जाएगी सो यह तक्रीब बन जाना एक बन गया है सेप की तरह का शेप कलर भी उसी तरह की मिल गए अभी हमने इनको सेलेक्ट करने है यह सार इकटे है इन समको हमने सेलेक्ट करने है और डार्क किसम का इसमे कलर बरना है यह डार्क कलर हमने इसमें बर लिया है अब यह आउटलाइन इनके लगी हुई है कंट्रॉल ए के जरी सबको सेलेक्ट करके राइट की क्लिक कर ले और आउटलाइन खतम कर ले आउटलाइन खतम हो गई है तो आप देख रहे किए कट इफेक्ट के साथ एक सेफ बन गी है अब हम इसको अधर एक ब्रांच भी बना लेते हैं ब्रांच भी बनना चाहिए यह इसके जरी बना लेते हैं यह आठिस्टिक टूल वही तरीका अपलाई कर ले और यहां से ऐसे ड्रैग कर ले हुआ है निसके पात को सेलेक्ट करके यह वाला नोड एक्सटर लग रहे हैं इसको पहलर डिलिट कर देते हैं अब इस के पात को सेलेक्ट कर ले और है कि अध्य करफ शेप में हैं सो यहां से हैंडल के जरी अड्रियण को अड्यश्ट कर यह तक्रीबन ब्राइच के ब्राइच बन गया यह तो बसा इसको इस तरफ मूँ कर लेंगे अब इसमें ग्रीन कलर डाल लेते हैं डार्क ग्रीन हो गया बहुत जादा तोड़ा साहल का कलर कर लेते हैं इसके साइज को छोटा कर लेते हैं तोड़ा सा एक और कापी इसकी बना लेते हैं और यह जो कट से इनको हम यालो कलर लगा लेते हैं यालो कलर इस्तिमाल करते हैं इसके उपार तो ये आपके पास परणा एक कट इफएक्ट में एक सेव बन गया ये किसी भी शेप पे किसी भी शेप पे इसके इसको इसको इसके सकते हैं मैं अक्सर अपनी टिटूरियल में सेव ड्रा करके इस्तिमाल करता हूँ उसकी वज़ाए यह थी कि सेव ड्रा करने में असान होता है और हाप के टैम की बचत हो जाती है तो अगर आपको यह टिटूरियल पसंद आया हो तो वेल कबटन भी दपाए और सब्सक्राइब भी करने लाइच भी करने वीडियो थेंक यू फर वाचिंग खुदा आफिस